मेरा पर्सनली खुद का हमेशा ये मानना है कि जब भी हम किसी को पैसे देते हैं या किसी से पैसे लेते हैं या किसी प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्ट करते हैं और वहां पे पैसे ऐड करते हैं तो सबसे पहले हमें वो प्रोसेस तसल्ली से समझना है, उसके बाद में उस प्रोसेस को फॉलो करना है ताकि हमें इश्यूज ना हो। इसलिए मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, आप wazirx Exchange में पैसे डिपॉजिट करने का पूरा प्रोसेस पहले समझिए आराम से, उसके बाद में स्टेप फॉलो कीजिए। अदरवाइज आपका जो पैसा है वो डिपॉजिट नहीं होगा, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कैसे पैसे भेजने हैं, reference number, UTR number, transaction number कैसे लाएंगे। इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही डिटेल में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे आप किस प्रकार से wazirx Exchange में अपने बैंक अकाउंट के माध्यम से वॉलेट में पैसे ऐड करेंगे। पैसे ऐड करते समय UTR number, transaction number, reference number किस प्रकार से आपको यहाँ पे सबमिट करने हैं, मिनिमम आप कितना पैसा डिपॉजिट कर पाएंगे, मैक्सिमम आप कितना पैसा डिपॉजिट कर पाएंगे और इसका बीच का समय क्या है, एंड आप जो पैसा भेज रहे हैं अपने बैंक अकाउंट के माध्यम से वो यूपीआई क्या एक्सेप्ट होगा या नहीं होगा, या फिर IMPS, NEFT, RTGS किसके माध्यम से आपको भेजना है। इन सभी ऑप्शन में से आपके लिए बेस्ट कौन सा ऑप्शन होगा। सबसे पहला स्टेप है आपको wazirx Exchange के मोबाइल एप्लीकेशन को आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। जो भी आपका ईमेल आईडी पासवर्ड है वो डाल के लॉगिन करेंगे। फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लास्ट में वॉलेट्स का, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक INR वाला ऑप्शन दिखाई देगा, जहाँ पे लिखा होगा INR, नीचे लिखा होगा रुपीज। यहाँ पे आपके वॉलेट में जितने भी पैसे होंगे वो आपको दिखाई देंगे, जैसे एक हजार पचपन रुपए उन्नीस पैसे के समथिंग मेरे पास है। या फिर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा डिपॉजिट वाला ऑप्शन, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, आपको डिपॉजिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको पेमेंट मेथड या पेमेंट ऑप्शन दिखाई देंगे जिनको आप यूज करके wazirx Exchange के INR wallet में पैसे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहला है स्टैंडर्ड डिपॉजिट, जो कि है यूपीआई वाला, लेकिन यहाँ पे ये करंटली अनेबल नहीं है, यानी कि ये डिसेबल है, या फिर आप बोल सकते हो कि टेम्परेली सस्पेंड है, यूपीआई फिलहाल नहीं चल रहा है। इसके अलावा भी दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, जो कि है स्टैंडर्ड डिपॉजिट, NEFT, RTGS, IMPS। दूसरा है WazirX P2P। अगर आप नए यूजर हैं तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि WazirX P2P से दूर रहिए, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है एंड हो सकता है कि आप जो ट्रांजेक्शन करें वो आपका हो ही नहीं। पहले सीखिए, समझिए किन किन बातों का ध्यान रखना है, तभी कीजिए अथवा मत कीजिए। सो हम यहाँ पे यूज करेंगे स्टैंडर्ड डिपॉजिट का, हमको जो ऑप्शन मिल रहा है NEFT का, RTGS का, IMPS का। अब यहाँ पे कुछ और बेसिक डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है। प्रोसेसिंग टाइम है 6 घंटे से 24 घंटे का, यानी कि जब आप इनके बैंक अकाउंट में पैसे भेज देंगे तो 6 घंटे से 24 घंटे के अंदर अंदर जो पैसा होगा वो आपके वॉलेट में जमा हो जाएगा। जस्ट आपको यहाँ पे ये जो बैनर है इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। पहला ऑप्शन है स्टैंडर्ड डिपॉजिट 24 आवर्स से 48 आवर्स बैंकिंग आवर्स। दूसरा है standard deposit 24 hours 48 hours banking hours. Same यहाँ पे लिमिट आपको दी गई है। मुझे नहीं पता कि यहाँ पे दो दो ऑप्शन क्यों दिए गए हैं। I think इन्होंने जो अलग अलग बैंक डिटेल होंगी वो प्रोवाइड करवाई है ताकि जो ट्रैफिक है वो डिवाइड हो जाए और यूजर्स का जो पैसा है वो जल्दी से जल्दी डिपॉजिट किया जाए, क्योंकि ये ऑटोमेटिक नहीं है, जो इनकी टीम है वो वेरीफाई करती है तब पैसे आपके डिपॉजिट करती है। सो दो ऑप्शन आपको दिखते हैं जब आप ये वीडियो देख रहे हो, अगर एक दिख रहा है तो जो भी ऑप्शन आपको दिख रहा है जस्ट आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपको एक पॉपअप आता है, यहाँ पे क्लियरली आपसे बोला जा रहा है कि आप जो पैसा है वो यूपीआई एप्लीकेशन को यूज करके मत भेजिएगा, चाहे वो फोन पे हो, गूगल पे हो, पेटीएम हो या फिर किसी भी अदर एप्लीकेशन को आप यूज करके नहीं भेज सकते जो कि यूपीआई एप्लीकेशन है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो आप पैसे भेज देते हैं यूपीआई के माध्यम से वो रिजेक्ट हो जाएंगे एंड रिफंड हो जाएंगे पंद्रह दिन के अंदर अंदर। और मान लीजिए अगर आपको ये रिफंड नहीं होता है, फॉर एग्जाम्पल कुछ रीजन हो जाते हैं, वैसे 99% रिफंड हो जाएंगे बट फॉर एग्जाम्पल 1%, सो आप जो पैसा भेजते हो अगर उसमें लॉस हो गया ना यूपीआई के माध्यम से जो भेजा है तो उसमें wazirx की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। सो इस बात का भी खासकर ध्यान रखना है। वैसे ऐसा होता नहीं है बट यूजर भेज देते हैं फिर बाद में बहुत समय लग जाता है रिफंड होने में। सो एज ए वार्निंग यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद में आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एक्नॉलेज दिस पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको शो बैंक डिटेल्स, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको wazirx Exchange का बैंक अकाउंट डिटेल दिखाई दे रहा है जिसमें आपको पैसे भेजने हैं। wazirx Exchange के साथ जो भी आपका बैंक अकाउंट लिंक है उसी बैंक की इंटरनेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से आपको पैसे भेजने हैं, इस बात का ध्यान रखना है। अगर वो बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड नहीं है जिससे आपने पैसे भेजे इंटरनेट बैंकिंग को यूज करके, वो काउंट नहीं होगा, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है और वो रिफंड हो जाएगा पंद्रह से बीस दिन में। तो जो भी रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट है सिर्फ उसी से आपको पैसे भेजने हैं। इसके अलावा जब आप पैसे भेजते हैं इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग से wazirx Exchange के बैंक अकाउंट में, तो आपको रिमार्क में wazirx Exchange के साथ जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिंक है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाना है। अब यहाँ पे ना एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको समझना है सिर्फ, अगर आपका ये क्लियर हो गया तो सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएंगे। अब आपके पास इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग दोनों में से एक ऑप्शन होना चाहिए ताकि आप पैसे भेज पाए wazirx Exchange के अकाउंट में IMPS के माध्यम से, एनईएफटी के माध्यम से या फिर आरटीजीएस के माध्यम से। अब आप में से बहुत सारे यूजर यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम पैसे कैसे भेजें, हमें प्रोसेस नहीं पता। आपके पास मोबाइल बैंकिंग है ऑलरेडी, आपके मोबाइल में आपने जो बैंक का एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल कर रखा है, सारी फैसिलिटी अवेलेबल है, लेकिन आपको यूज नहीं करना आता। सो आपके पास जो भी बैंक है सो उसका आप ट्यूटोरियल देख लीजिए यूट्यूब पे, उसका प्रोसेस समझ लीजिए। उसके बाद में कुछ बातें हैं वो मैं आपको इसमें एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो सेम टू सेम बातें आप जब पैसे भेज रहे हैं तब अप्लाई कीजिए, आपका काम हो जाएगा। अगर आपके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई में बैंक अकाउंट है और वो लिंक नहीं है लेकिन आपके पास है, तो wazirx Exchange में अपना रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट हटाइए, एसबीआई का लिंक कीजिए। अगर आप एसबीआई बैंक अकाउंट लिंक कर लेते हैं wazirx Exchange के साथ में तो सारे स्टेप फिर आप फॉलो कर सकते हैं, कोई भी दूसरा ट्यूटोरियल देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको एसबीआई बैंक का योनो लाइट एसबीआई मोबाइल एप्लीकेशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप सेटअप नहीं कर पाते हैं सो अगेन इसके आप ट्यूटोरियल देख लीजिए। अगर आप यूज करते हैं पहले से तो बहुत अच्छी बात है। जैसे ही आप ओपन करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्विक ट्रांसफर का, जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा send money using account details, just इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको कुछ इस प्रकार का पेज दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है बेनिफिशरी नेम। बेनिफिशरी नेम आपको कहाँ पे मिलेगा? सो वापस से आएंगे wazirx Exchange के डिपॉजिट वाले पेज पे। यहाँ पे आपको जो भी बेनिफिशरी नेम दिखाई दे रहा है वो जस्ट आपको यहाँ पे टाइप करना है। ध्यान रखिएगा मन से कुछ भी मत लिख दीजिएगा, जो यहाँ पे आपको नाम दिखाई दे रहा है वो ही नाम आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में आपसे पूछा जा रहा है बेनिफिशरी अकाउंट नंबर। तो जो भी बेनिफिशरी का अकाउंट नंबर आपको दिख रहा है वो बेनिफिशरी का अकाउंट नंबर आपको डालना है। उसके बाद में वापस से कंफर्म करना है बेनिफिशरी का अकाउंट नंबर। उसके बाद में बेनिफिशरी का आईएफएससी कोड, जो भी आपको आईएफएससी कोड दिख रहा है वो डालना है। उसके बाद में अमाउंट टू बी ट्रांसफर्ड, आप कितना पैसा भेजना चाहते हैं wazirx Exchange के अकाउंट में, जितना आप पैसा भेजने वाले हैं उतना ही जो पैसा है वो आपके wazirx Exchange में जमा होने वाला है। लेकिन मिनिमम रिक्वायरमेंट पढ़ लें कि कम से कम आप कितना पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं। सो एक हजार रुपए था कम से कम, सो एक हजार डालेंगे। ऐसा नहीं कि पांच सौ डाल दिए, छह सौ डाल दिए, कम से कम एक हजार है तो एक हजार ही डालेंगे। एंड मैक्सिमम लिमिट को भी क्रॉस नहीं करेंगे, दस लाख की लिमिट है। सो एक हजार से दस लाख के बीच बीच में आपको जो पैसे हैं वो डालने, इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद में रीमार्क, रीमार्क में wazirx Exchange के साथ में जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाना है। उसके बाद में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद में आपको वापस से डिटेल दिखाई देंगी, आप इनको एक बार वेरीफाई कर ले कि सब कुछ ठीक है ना। आपको लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक है, उसके बाद में कंफर्म पे क्लिक करेंगे। आपके बैंक के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर आपको ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी डालेंगे, सबमिट करेंगे। उसके बाद में आपका जो पैसा होगा वो ट्रांसफर हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं पंद्रह सौ चालीस रुपए मैंने भेजे हैं, पंद्रह सौ चालीस रुपए मेरे सक्सेसफुली ट्रांसफर हो चुके हैं। पैसे तो आपने सक्सेसफुली भेज दिए हैं, लेकिन अब आपको सबसे पहले ये पता करना है कि पैसे भेजे कैसे हैं आपने। अब मान लीजिए आपका बैंक ऐसा है जो पहले ही आपको बता रहा है कि भाई कैसे पैसे भेज रहे हैं, आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन हमारी कंडीशन में नहीं है, हमको तो पता ही नहीं है कि कैसे पैसे हमने भेजे हैं। सो हमको दो बातें अब पता करनी है। पहली बात, पैसे कैसे भेजे हैं, IMPS के माध्यम से भेजे हैं, एनईएफटी के माध्यम से भेजे हैं या आरटीजीएस के माध्यम से भेजे हैं। दूसरा हमको पता करना है कि हमारा reference number, UTR number, transaction number क्या है। ये तीनों में से आप कुछ भी बोल लीजिए, आप इसको रेफरेंस नंबर मान सकते हैं। सो आपको क्या करना है, यहाँ पे माई अकाउंट्स का एक ऑप्शन मिलेगा, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में मिनी स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे। जो भी आपने पैसा ट्रांसफर किया है वो स्टार्टिंग में ऊपर ही ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सो जैसे कि यहाँ पे स्पष्ट लिखा है IMPS, यानी कि जो मेरा पैसा है वो ट्रांसफर IMPS के माध्यम से हुआ है। तो पहला जो मेरा डाउट था वो क्लियर हो गया कि पैसे कैसे मेरे ट्रांसफर हुए हैं। दूसरा मुझे क्या ढूंढना है, मेरा जो रेफरेंस नंबर है वो मुझे पता करना है। सो P2A के बाद में जो मेरे रेफरेंस नंबर है वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है 718 लास्ट में मेरे रेफरेंस नंबर है। सो आपके भी जो रेफरेंस नंबर है IMPS किया है, सो IMPS के बाद में लिखा होगा P2A, उसके बाद में जो भी लिखे हैं ना वो रेफरेंस नंबर है। और ये रेफरेंस नंबर आपको टेक्स्ट मैसेज के द्वारा भी बैंक आपको प्रोवाइड करवा देता है। तो जो भी रेफरेंस नंबर मुझे दिख रहे हैं ये रेफरेंस नंबर मुझे नोट कर लेने हैं। आपको यहाँ पे IMPS P2A note नहीं करना है, सिर्फ रेफरेंस नंबर नोट करना है जो कि गणित में होते हैं। एंड जो रेफरेंस नंबर है मोस्टली 12 से 16 डिजिट के होते हैं। अब आपको वापस से wazirx Exchange के मोबाइल एप्लीकेशन पे आ जाना है डिपॉजिट वाले पेज पे। अब आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मोड ऑफ पेमेंट, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे IMPS के माध्यम से मैंने किया है, सो मैं IMPS select करूंगा। आपने जिस भी ऑप्शन को यूज करके पैसे ट्रांसफर किए वो ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। सो मैं यहाँ IMPS select कर लूंगा। अब मैं बिल्कुल यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लूंगा। उसके बाद में wazirx Exchange के साथ जो भी आपका रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट होगा वो डिटेल आपको दिखाई देंगी और इसी से आपने पैसा भेजा है। नीचे आपसे पूछा जा रहा है अमाउंट डिपॉजिट, आपने कितने पैसे wazirx Exchange के बैंक अकाउंट में जमा किए हैं वो अमाउंट आपको डालना है। उसके बाद में UTR transaction number reference number एक ही बात है। सो आप जस्ट अभी जो कॉपी करके लाए ना 12 डिजिट के वो आपको डालना है। उसके बाद में आपने जो ये पैसे भेजे हैं ये किस डेट को भेजे हैं ये कैलेंडर पे आपको क्लिक करके वो डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद में आप यहाँ टिक मार्क करेंगे एंड सबमिट करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जो मेरा डिपॉजिट है वो चले जाएगा पेंडिंग में। एंड यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड टाइम है वो 24 आवर्स आपको लग सकता है। स्टार्टिंग में जो लिखा रहता है ना 6 घंटे 7 घंटे, उसको भूल जाइए। मैक्सिमम जो टाइम है वो 24 से 48 घंटे आसानी से लग जाएगा। एंड मिनिमम टाइम आप आधा घंटा मान सकते हैं अगर आप लकी हैं, टीम एक्टिव है, सो 30 मिनट के अंदर अंदर रफली आपका जो पैसा है वो ऐड हो जाता है।